नमस्कार साथियों, और आज हमारे बीच में श्री राघवेंद्र प्रताप सिंह हैं, जो समीक्षा अधिकारी के पद पर सचिवालय में कार्यरत हैं। इन्होंने सर ने जो है समीक्षा अधिकारी 2016 बैच में पूरे उत्तर प्रदेश में प्रथम रैंक हासिल किया था। आ, सबसे पहले तो सर आपका स्वागत है और मैं चाहता हूं सर कि थोड़ा सा अपने बारे में अपना परिचय दें।
धन्यवाद। मैं नगर पंचायत कुरसठ जिला हरदोई का रहने वाला हूँ और मैंने इंटरमीडिएट अपना लखनऊ पब्लिक स्कूल माधवगंज से पूरा किया है। इसके बाद स्नातक मैंने लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ से पूरा किया है और 2016 में 2016 में मेरा चयन सहायक अध्यापक पद पर प्राथमिक विद्यालय में हो गया था। तो 2016 से 2021 तक मैंने पाँच वर्ष सहायक अध्यापक के रूप में अपनी सेवाएँ दी हैं। इसके बाद 2021 में मेरा चयन उत्तर प्रदेश सचिवालय में समीक्षा अधिकारी पद पर हुआ है और तब से मैं समीक्षा अधिकारी के पद पर कार्यरत हूँ।
आ, जैसा कि सर इस समय समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की भर्ती आई है, फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो उसमें जो पेपर होते हैं प्रारंभिक परीक्षा, उसमें सामान्य अध्ययन के साथ साथ एक हिंदी का प्रश्न पत्र होता है जिसमें जो है साठ प्रश्न आते हैं।
जी। जी। जी।
सर मैंने आपके अंक पत्र को देखा था जो प्रारंभिक परीक्षा की थी, आपने साठ में जो है सत्तावन नंबर प्राप्त किया है, जो अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि होती है।
जी। जी।
तो सबसे पहले तो मैं सर आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जो बच्चे तैयारी शुरू कर रहे हैं समीक्षा अधिकारी का, खासकर हिंदी के लिए, वो क्या ऐसा जो है उनको सर वो अपनी शुरुआत कैसे करें, इसके बारे में थोड़ा सा सर बताएं आप।
जी। देखिए, चाहे इसकी समीक्षा अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा हो या मुख्य परीक्षा हो, इसमें हिंदी का योगदान इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि हिंदी में 50 से 55 अंक लाना एक सामान्य बात है। आपको 50 से 55 अंक आप अच्छे से उसका सिलेबस देख लेंगे तो 50 से 55 अंक ला सकते हैं। और उधर जीएस में क्या है, जीएस में पचासी से 90 अंक लाने में जितना आपको एफर्ट करना होगा, उससे कम प्रयास में आप हिंदी से पच हिंदी में पचपन अंक ला सकते हैं। तो आपको क्या करना है, एक टारगेट बनाना है कि हिंदी में पचपन प्लस अंक लाने हैं और जीएस में पचासी प्लस लाने हैं। इतना एक सेफ स्कोर होता है, आप प्री क्वालिफाई कर जाएंगे 140 में, सॉरी दो दो सौ अंक में 140 प्लस आप लक्ष्य बनाएंगे तो आप प्री में आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे। तो आपको हिंदी में पचपन प्लस का एक टारगेट बनाना है। इसके लिए आपको आवश्यक है कि आपको पूरा पाठ्यक्रम अच्छे से पता हो कि उसमें कौन-कौन से टॉपिक हैं हमारे। उसमें छः टॉपिक आते हैं, हर टॉपिक से दस अंक होते हैं, दस प्रश्न पूछे जाते हैं प्रारंभिक परीक्षा में, और इसका जो हिंदी का प्रश्न पत्र है वो साठ अंक का होता है। तो साठ में आप पचपन प्लस अंक आराम से ला सकते हैं। इसके लिए आपको छः टॉपिक अच्छे से देखने हैं, उनका अच्छे से मनन करना है, आपको कंठस्थ हो कि कौन-कौन से छः टॉपिक हैं, और उसके बाद फिर आप अच्छे से टारगेट बनाइए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, तो आप उसमें आराम से पचपन प्लस अंक ला सकते हैं।
जैसा कि आप बता रहे हैं सर कि सबसे पहले तो सिलेबस बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए।
जी।
दूसरा ये है कि हिंदी में केवल छः टॉपिक है जहां से प्रश्न आते हैं।
जी।
सर सबसे पहले मैं जानना चाहता हूँ कि वो छः टॉपिक कौन-कौन से हैं और उसमें किस तरह से तैयारी की जानी चाहिए, और इसी के साथ सर मैं जानना चाहूँगा उसके लिए बेस्ट स्टडी मटेरियल्स कौन से हैं, कौन सी बुक है कि जो आप सजेस्ट करना चाहते हैं बच्चों के लिए।
जी। जी।
सर सबसे पहले सर टॉपिक के बारे में बताते हैं।
जी, मैं टॉपिक के लिए टॉपिक के बारे में बताता हूँ। हिंदी के जे जो छः टॉपिक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने निर्धारित किए हैं, उसका पाठ्यक्रम जो निर्धारित है, उसमें पहला टॉपिक है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। इसमें आगे पीछे क्रम हो सकता है, लेकिन छह टॉपिक जो निर्धारित है वो यही हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, दूसरा टॉपिक है वर्तनी एवं वाकशुद्धि, तीसरा टॉपिक है पर्यायवाची, चौथा टॉपिक है विलोम शब्द, पांचवा टॉपिक है विशेष विशेषण और छठा टॉपिक है तद्भव तत्सम शब्द। तो इसमें ये छह टॉपिक है, इन्हीं से प्रश्न आने हैं। आपको क्या करना है, इन इसके लिए मैं अपने सोर्स बता दूँ जो पढ़कर मैंने प्रारंभिक परीक्षा में साठ में सत्तावन और समीक्षा अधिकारी 2016 मुख्य परीक्षा में साठ में साठ अंक प्राप्त किए हैं। इसके दो सोर्स हैं मेरे, दो किताबें मैंने फॉलो की। आपको बहुत सारी किताबें फॉलो नहीं करनी है, केवल जो मानक किताबें हैं, जो त्रुटिहीन किताबें हैं, जिसमें त्रुटियाँ बहुत कम हैं, वो फॉलो करनी है। मैंने हरदेव बाहरी जी की पुस्तक फॉलो की थी और वासुदेव नंदन जी की किताब है वो मैंने फॉलो की थी।
अच्छा सर, तो आपने जैसे किताबों को फॉलो किया, पढ़ा, तो अभी सर बच्चों के पास तीन महीने का समय है, मुझे लग रहा है जनवरी में इसके जो है प्रारंभिक परीक्षा आयोजित होगी।
जी। जी।
तो इन तीन महीनों में वो अपने तैयारी को कैसे धार दें और इसमें सर प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनकी क्या भूमिका है, इसके बारे में थोड़ा सा सर आप बताएँ।
आपको सारे टॉपिक उठा के उसमें एक एक टॉपिक पर मतलब थ्रू आउट काम करेंगे, अच्छे से काम करेंगे। जैसे एक देखिए पहले तो आपको बता दूँ कि हिंदी कोई रटने का विषय नहीं है। हिंदी में क्या है, शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, शब्द कैसे बना है, उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा। यदि सव्यसाची कहा जाता है अर्जुन को तो उसका कारण क्या है, वो बाएँ हाथ से भी धनुष चला लेते हैं इसलिए उनको सव्यसाची कहा जाता है। तो आपको उस शब्द के पीछे का कारण, सव्य माने बायां होता है, तो आपको उस शब्द के पीछे का कारण जानना होगा और फिर आपको रटने की आवश्यकता नहीं होगी। और ये इतना लॉन्ग लास्टिंग होगा, आप जीवन भर उसको आपके दिमाग में रहेगा कि आप कभी नहीं भूलेंगे। रटेंगे जो आप, वो परीक्षा के टाइम तक या दो चार महीने बाद आपको रिवाइज करने की नीड होगी, या हो सकता है कि परीक्षा के टाइम ही वो दिमाग से निकल जाए। तो आपको शब्द को समझना है और उसको जो है ठीक से जब समझ लेंगे एक बार तो परीक्षा में आप उसे अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे ही पर्यायवाची, मैं एक टॉपिक टू टॉपिक बात करता हूँ।
यस सर, बिल्कुल सर।
<clears throat> जी, जैसे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, इसमें क्या करना है आपको, जो वाक्यांश दिया गया है वाक्यांश को ठीक से देखना है कि उसमें पूछा क्या जा रहा है। जैसे आयोग में क्या होता है, आयोग जो प्रश्न बनाता है, पूछते हैं प्रश्न वहाँ जो, उसमें क्या करते हैं, शब्द में थोड़ा सा डिफरेंस कर देते हैं। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूँ कि एक दिया हुआ है कि जिसकी भुजाएँ लंबी हों, तो वहाँ पर लोग क्या करते हैं, जो परीक्षार्थी होते हैं वो उत्तर लगा देते हैं आजानुबाहु, लेकिन आजानुबाहु नहीं है, उसका उत्तर है दीर्घबाहु। ठीक है, जिसकी भुजाएँ घुटने तक लंबी हों। देखिए आजानुबाहु में जो जानु शब्द है वो घुटना है, तो जिसकी अगर वहाँ वाक्यांश में दिया है कि जिसकी भुजाएँ घुटने तक लंबी हों, तब उसका उत्तर आजानुबाहु हो जाएगा, भगवान श्री राम का पर्यायवाची है। ठीक है, लेकिन यदि दिया है कि जिसकी भुजाएँ लंबी हों, केवल लंबी दी है, वहाँ पे घुटना शब्द नहीं प्रयोग किया गया है, तो आपको दीर्घबाहु उत्तर लगाना है। तो आपको वाक्यांश ठीक से देखना है क्या पूछा जा रहा है, तब उसके अकॉर्डिंग, और वहाँ पर विकल्प में दोनों होंगे, दीर्घबाहु भी होगा, आजानुबाहु भी होगा, तो आपको उसके अकॉर्डिंग उत्तर लगाना है जो प्रश्न में वाक्य या शब्द दिया है।
अगले टॉपिक पर आते हैं, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि। इसमें क्या होता है, वाक्य शुद्धि के कुछ लिमिटेड मुझे लग रहा है साठ या सत्तर प्रकार होते हैं जो अशुद्धियाँ होती हैं। <clears throat> जिसमें जैसे दुरुक्त हो जाती है, दुरुक्त का मतलब होता है रिपीटिशन। जैसे एक वाक्य अशुद्ध है, प्रातःकाल के समय घूमना चाहिए, ठीक है, मैं उदाहरण दे रहा हूँ। तो यहाँ पर काल और समय दोनों लग गया है, तो यहाँ पर यह अशुद्धि हो गई है। जैसे इसका शुद्ध वाक्य होगा प्रातः काल घूमना चाहिए या प्रातः के समय घूमना चाहिए, तो काल और समय दोनों नहीं हो सकता है। जैसे श्री कृष्ण के अनेकों नाम हैं, तो यहाँ पर क्या अशुद्धि है, अनेकों नहीं होता है, अनेक अपने आप में बहुवचन है। तो आपको क्या करना है, ऐसे जितने भी इस टाइप के हैं पचास साठ जो अशुद्धियाँ हैं उनको नोट आउट कर लेना है और उनको बार बार रिवीजन करना है। इसके लिए हरदेव बारी जी की पुस्तक में बहुत सारे वाक्य दिए हुए हैं और सामने अशुद्ध दी है, तो आप उसका प्रैक्टिस, उसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको वहाँ से जो है अच्छे प्रश्न आ सक, अच्छे अंक आ सकते हैं। इसके बाद अच्छा पीवाईक्यू जो है एक घटना चक्र पूर्वावलोकन उन्होंने पुस्तक निकाली है हिंदी की, उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उसमें पीसीएस में जो मेंस में हिंदी का, हिंदी वाला पोर्शन है जो आता है ये ग्रामर वाला, या इसके भी प्रश्न दिए हैं, इसमें वाक्य शुद्धि वाला भी दिया है और वर्तनी वाले भी दिए हैं, तो वो आपको ठीक से कर लेने हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है प्रश्न रिपीट कर जाते हैं और आपको प्रश्न उसी रूप में या फिर उसमें जो व्याख्या दी होगी व्याख्या के रूप में अप्रत्यक्ष रूप से परीक्षा में मिल सकते हैं। ये हमारा दूसरा टॉपिक हो गया वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि। इसके बाद पर्यायवाची हो गया। पर्यायवाची के संबंध में मैंने बताई आपको कि आपको पर्यायवाची रटने नहीं है, पर्यायवाची का शब्द समझना है। जैसे एक शब्द है मन जात, मन मन माने मन और जात माने उत्पन्न होने वाले, मन में उत्पन्न माने होने वाले, ये किसका, कामदेव का पर्यायवाची है। मनमथ मनजात, इस प्रकार से जो है वो पर्यायवाची कामदेव के। तो आपने शब्द समझ लिया। अच्छा, यहीं पर एक मिलता जुलता शब्द है मनुजाद। मनुजाद, मनु माने होता है मानव और जाद माने खाने वाले, मनुष्य को खाने वाले, ये राक्षस का पर्यायवाची हो गया। तो आपको शब्द को समझना है कि इसकी उत्पत्ति कैसे हुई और कैसे बना है। पर्यायवाची कुछ ऐसे हैं जो पर्यायवाची जो मूल रूप में होते हैं, वो तो आपको याद करने पड़ेंगे, लेकिन जो पर्यायवाची किसी प्रत्यय लग के बने हैं या उनका कुछ अर्थ है, उनके किसी मूल शब्द से बने हैं, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके अर्थ को समझना है, कहाँ से बना है ये समझना है।
यानी कि सर सबसे पहले इसमें अगर जो हम शब्दों को तोड़ लेते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा जा सकता है या उसका वास्तविक अर्थ निकाला जा सकता है, वो सही हो सकता है।
जी। बिल्कुल। जी जी।
सर आगे सर।
हाँ, जैसे एक पर्यायवाची है राधेय, राधेय जो है कर्ण का पर्यायवाची है, इनकी माता जी का नाम राधे राधा था। और ऐसे एक पर्यायवाची द्वैमातुर, द्वैमातुर जो है गणेश जी का पर्यायवाची है। तो मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, इनका लालन पालन, इनका मतलब दो माताएँ थी, इसलिए गणेश जी को दो द्वैमातुर कहा जाता है। तो आपको पर्यायवाची समझ लेना है कि उसके पीछे की कोई पौराणिक कथा है या उनकी माता जी के नाम से सबका रोहिणे, रोहिणे परशुराम जी का पर्यायवाची है, ठीक है। तो आपको उसका अर्थ समझना है। तो ये पर्यायवाची वाला टॉपिक हो गया। इसके बाद विलोम शब्द, विलोम शब्द में क्या करना है, आपको ये समझना होगा कि विलोम जिस रूप में होता है उसी रूप में उसको याद करना है। यदि तद्भव शब्द विलोम है तो उसका विलोम शब्द भी तद्भव ही होगा, यदि तत्सम है तो उसका विलोम शब्द भी तत्सम ही होगा। तो इनके भी शब्द आपको कुछ मतलब इसमें हो सकता है कुछ कठिन शब्द हों, लेकिन आपको उनको अच्छे से पढ़ लेना है, बार बार रिवाइज करेंगे तो आप विलोम शब्द अच्छे से कर पाएँगे। इसके बाद अगला टॉपिक है विशेष विशेषण। इसमें क्या करना है, आपको सबसे पहले पहचानना आना चाहिए कि विशेषण क्या है। वह शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है वो विशेषण कहलाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, तो और जिस शब्द की विशेषता बताई गई हो या जो संज्ञा या सर्वनाम जिसकी विशेषता बताई गई हो उसको विशेष्य कहते हैं। तो ये आपको डेफिनेशन ठीक से पता हो। इसके बाद विशेषण दो टाइप का होता है, विधेय विशेषण और विशेष विशेषण। वो कैसे होता है, एक में क्या होता है विशेषण के पहले जुड़ता है विशेष्य और एक में बाद में जुड़ता है, तो ये दो कैटेगरी हो गई। अच्छा, एक शब्द होता है जो विशेषण की भी विशेषता बताता है, उसको प्रविशेषण कहते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए क्योंकि प्रश्न कई बार क्या होते हैं, परिभाषा से जुड़े हुए आ जाते हैं। उदाहरण दिया होता है कि इस वाक्य में प्रविशेषण पहचानिए, तो वहां पर प्रविशेषण क्या होता है, जो विशेषण की भी विशेषता बताता हो। जैसे वह बहुत तेज दौड़ता है, तो वह तेज दौड़ता है तो तेज शब्द विशेषण हो गया, लेकिन बहुत तेज दौड़ता है तो यहाँ पर बहुत शब्द जो है वो विशेषण की भी विशेषता बता रहा है, इसलिए ये शब्द प्रविशेषण है। अच्छा, मैं इसको याद करने की एक ट्रिक बता दूं आपको कि कोई विशेषण है उसको किसी संज्ञा के साथ लगाकर देखिए, ठीक है। जैसे एक खेद का विशेषण खिन्न है, ठीक है, खिन्न मन, तो कैसा मन, खिन्न मन, तो खिन्न जो हो गया वो विशेषण हो गया क्योंकि ये मन के साथ लग जा रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहचानने की मैं ट्रिक बता रहा हूं ये कि वहां परीक्षा में बैठे होंगे उसको किसी संज्ञा के साथ लगाकर देखिए, अगर लग जा रहा है वो तो विशेषण है, अगर नहीं लग पा रहा है तो विशेष है वो, ठीक है। इसके बाद एक टॉपिक है तद्भव और तत्सम। इसमें आपको इसके प्रकार पढ़ लेने हैं कि तद्भव कैसे बनते हैं या तद्भव जो होते हैं मूल रूप में होते हैं या तत्सम मूल रूप में हैं। इसमें कुछ संस्कृत निष्ठ शब्द हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो अपभ्रंश के बाद पैदा होते हैं, तो आपको इनको ठीक से कंठस्थ कर लेना है।
जी सर, बिल्कुल। तो सर यानी कि छह जो टॉपिक है, यही छह टॉपिक है जहाँ से उनको तैयारी करनी है।
जी।
और जैसा आपने किताबों को सजेस्ट किया कि हरदेव बाहरी और वासुदेव नंदन जी की किताबों को फॉलो करें और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को वो ज़रूर देखते रहें, चाहे वो डाउनलोड कर लें या किसी बुक के रूप में जो मार्केट में उपलब्ध है उसको कर लें।
जी। और वासुदेव नंदन जी। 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 अच्छा, एक सुझाव यहाँ पर मेरा ये भी है कि आप लोग प्रश्न जैसे क्या होता है कि ओवर कॉन्फिडेंस में आ, क्या होता है कि हमको सब पता है या फिर प्रश्न देखा और तुरंत उस पर ऑप्शन पे पहुंच गए, हमने बबल भर दिया, वहां पर गलती होने की संभावना मतलब मुझे लग रहा है सेवेंटी एट्टी परसेंट होती है कि प्रश्न आपने देखा और उसका उत्तर भर दिया तो फिर गलत हो सकता है।
जी सर।
इस वजह से क्योंकि विकल्प जो होते हैं इतने नज़दीक होते हैं, या तो आप प्रश्न पढ़ने में गलत गलती कर सकते हैं, तो जल्दबाजी नहीं करनी है। जब आप प्रश्न पत्र अटेम्प्ट कर रहे हो तो प्रश्न को अच्छे से पढ़िए। कहीं पर लिखा होता है कि कौन सा वाक्य अशुद्ध नहीं है और आपने नहीं को नहीं पढ़ा, आपने अशुद्ध वाला पढ़ा और उत्तर लगा दिया अपना।
यस
बाद में जब आप आए आपने देखा कि अरे नहीं पूछा गया था और आपने पहले वाला देखा कि वही अशुद्ध लग रहा है, तो आपका उत्तर गलत हो जाएगा। तो आपको सारे विकल्प अच्छे से देखने हैं और प्रश्न पूरा पढ़ना है।
सर, बहुत सही आपने जानकारी दिया हिंदी के बारे में।
जी।
तो मेरा तो यही है कि एक छोटा सा सर इसमें एक वाक्य है कि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है। तो यदि सच्चे मन से कोई परिश्रम करता है और सही डायरेक्शन में परिश्रम करता है तो उसकी बहुत सफलता जो है सुनिश्चित होती है।
जी बिल्कुल। जी। हम्म।
तो बहुत बार ऐसा आता है सर कि बच्चे तैयारी करते हैं और उस कंडीशन में क्या होता है कि तैयारी करने के बाद भी वो सफलता, अपेक्षित सफलता नहीं मिल पाती है और वो निराश हो जाते हैं।
जी जी।
तो चूँकि आप भी इस निराशा के दौर से या फिर असफलता के चुन दौर से आप गुजरे होंगे, तो जो बच्चे अपने आप में कहीं न कहीं हतोत्साहित या निराश महसूस करते हैं, उन बच्चों के लिए आप क्या सुझाव देना चाहते हैं सर?
इस फेज से। जी जी। देखिए, वास्तव में मैं मेरा जो अपना मोटिवेशन का ज़रिया रहा वो मैं बताता हूँ। मैंने कहीं पर पढ़ा था कि जो गुब्बारे के अंदर हवा भरी होती है वो उसको ऊपर ले जाती है। तो जो आपका इनर मोटिवेशन काम करेगा वो आपका आउट आउटर मोटिवेशन क्या है, आपके पास बैठेगा घंटा दो घंटा या दो, दो चार दिन वो आपको मोटिवेट कर देगा, मोटिवेशन वो बना रहेगा। लेकिन आपका जो इनर मोटिवेशन है वो आपको हमेशा मोटिवेट रखेगा। आपका इनर मोटिवेशन कुछ भी हो सकता है। आपका इनर मोटिवेशन हो सकता है कि आपकी जो परिस्थितियाँ हैं उनको ठीक करना है, पारिवारिक परिस्थितियाँ, आर्थिक परिस्थितियाँ, या आपके सामने चैलेंजेज हैं उनको आपको टैकल करना है। अपना आपने एक उद्देश्य बनाया कि मुझे ये प्राप्त करना है। ये कई सारे मोटिवेशन हो सकते हैं। कुछ पंक्तियाँ हैं जो रामधारी सिंह दिनकर जी की हैं जो मुझे हमेशा मोटिवेट करती रहीं। उसमें से एक है, ये वीर कविता है रामधारी सिंह दिनकर जी की। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके आदमी के मग में, खम ठोक ठेकता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। जी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर अपना अमूल्य समय देने के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो से बच्चे बहुत लाभान्वित होंगे और अपनी तैयारी को एक सही दिशा दे सकेंगे।
जी।
मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में और अनुभव के साथ, जिससे आप अधिक से अधिक लाभान्वित हो सकें और आप अपनी परीक्षा को प्राप्त कर सकें।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.